Welcome to Carb Academy. Today I solve class six mathematics chapter seven जिसका नाम है fraction. Fraction का Exercise 7.3 को सॉल्व करेंगे। ये 7.3 बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ही पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए हम इसको सॉल्व करते हैं, बहुत ही आसान है। फर्स्ट क्वेश्चन है, write the fraction are all these fraction equivalent. Equivalent का मतलब होता है इक्वल। ठीक है, यहाँ पर ए और बी क्वेश्चन है। सबसे पहले मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर देखो, आइए ए नंबर को सॉल्व करना है, क्वेश्चन नंबर वन का ए नंबर। ठीक है, अब मैं यहाँ देख रहा हूँ कि राइट द fraction, इसको fraction में कन्वर्ट करना है। तो ए नंबर को यदि मैं इसको fraction में कन्वर्ट करता हूँ तो क्या होगा, ये टोटल पार्ट्स कितना है टू, उसमें सेड कितना किया गया है वन, ये हो जाएगा वन बाई टू। उसके बाद ये टोटल फोर है, फोर में टू सेड है तो टू बाई फोर हो जाएगा। Again one two three four five six है, सिक्स में थ्री क्या है shade. Again one two sorry one two three four five six seven eight, eight में फोर सेड है, फोर बाई एट। अब ये बोला है क्या इक्विवेलेंट है, तो देखो ये इक्विवेलेंट होगा, क्यों, ये वन बाई टू है, इसको डिवाइड कर दो टू टाइम्स में, ये भी टू हो जाएगा, इसको डिवाइड कर दो टू टाइम्स में, ये भी टू होगा, इसको भी टू से डिवाइड कर दो, ये भी देखो, देखो हमारा one by two comma one by two comma one by two comma one by two, सब क्या हो गया, इक्वल आ गया। यानी हम इसको बोल सकते हैं कि yes yes all of these all of these fraction fraction are equivalent, equivalent. ठीक है, ये देखो हमारा आंसर। अब इसका बी देखेंगे, बी क्वेश्चन क्या है, ये देखो इसमें कितना है one two three four, four three या ट्वेल्व, ये देखो टोटल ट्वेल्व है, टोटल कितना है ट्वेल्व, फोर क्या है सेड है, तो मैं लिख सकता हूँ फोर बाई ट्वेल्व। उसके बाद ये देखो one two three four five six seven eight nine, nine में थ्री है यानी थ्री बाई नाइन।
और one two three four five six है, टोटल कितना है सिक्स, सिक्स में टू सेड है, टू बाई सिक्स हो गया। अगेन वन टू है, नहीं थ्री है, थ्री में वन सेड है, one by three. Again one two three four five, five three जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में one two three four five six, six by fifteen है। अब देखो तो इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स में, इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स में, इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स में, ये तो नहीं होगा, करता भी हूँ टू से तो थ्री टाइम्स में टू से इसको नहीं जाएगा, यानी इसको ज्यों का त्यों रखना पड़ेगा। थ्री से करेंगे थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू बाई फाइव आ गया। देखो यहाँ से ये वन बाई थ्री आ गया, ये भी वन बाई थ्री आ गया, ये भी वन बाई थ्री आ गया, ये भी वन बाई थ्री आ गया और ये टू बाई फाइव आ गया। सारे इक्वल हुआ नहीं हुआ, तो फिर इसको क्या बोलेंगे, नो। क्या बोलेंगे, no. This fraction, this fraction are not, not equivalent. ये हमारा आंसर। ठीक है, समझ में बातें आ रही है, बहुत आसान है, ध्यान से बनाओगे तो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखो क्वेश्चन टू है, write the fraction and pair of the equivalent fraction from each now. देखो इन दोनों को ए बी सी डी, ये पांच क्वेश्चन हो गया, एक दो तीन चार पाँच, एक क्वेश्चन हो गया। इन दोनों को क्या करना है, मैच कराना है। ठीक है, कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है। देखिए पहले हम क्वेश्चन नंबर टू का ए बी सी डी को सॉल्व करेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर टू का A number, B number, C number, D number और ई नंबर। देखो तो ए नंबर है, टोटल टू है, सेड क्या है वन, तो ये हो जाएगा वन बाई टू। ठीक है, ये देखो one two three four five six, total six है, सिक्स में फोर सेड है, तो ये हो जाएगा फोर बाई सिक्स। इसको आप डिवाइड करना चाहते हो तो कर सकते हो। कैसे, इसको टू से, इसको टू से थ्री टाइम्स में, यानी ये हो जाएगा two by three. One two three four five six seven eight nine, total nine है, नाइन में थ्री सेड है, तो ये हो जाएगा थ्री बाई नाइन। इसको डिवाइड कर देंगे थ्री टाइम्स, ये हो जाएगा वन बाई थ्री। ये one two three four five six seven eight, total eight है, टू सेड है, टू बाई एट। इसको डिवाइड कर दो फोर टाइम्स में, ये हो जाएगा one by four. One two three four, total four है, थ्री सेड है, थ्री बाई फोर। ये देखो इसको मैंने बना लिया। अब देखो ये मैच कराना है ना, अब इसको देखेंगे फर्स्ट वाले को फर्स्ट हो जाएगा क्या है, टोटल पार्ट्स कितना है, one two three four five six, six three जा एटीन, एटीन में one two three four five six, six shade है, तो सिक्स बाई एटीन, इसको कटाओगे थ्री टाइम्स में तो वन बाई थ्री आएगा। अब इसका सेकंड, सेकंड है one two three four five six seven eight, eight में फोर सेड है, फोर बाई एट, इसको टू से कर दो, इसको टू से फोर कर दो, अच्छा इस टू टाइम्स में यानी पूरा कंप्लीट फोर टू जाए वन बाई टू आएगा। Third question one two three four, four four जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में ट्वेल्व सेट है, ट्वेल्व बाई सिक्सटीन, इसको फोर थ्री जा ट्वेल्व कर दो, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये हो गया three by four. Question four अब देखो one two three four five six, total six है, आ, यहाँ भी six, six six twelve, twelve में फोर सेड है, फोर बाई कितना, फोर है कि एट है, एट है, eight by twelve, eight by twelve, four two जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो टू बाई थ्री हो गया। अब फाइव देखो one two three four five six seven eight, eight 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 two जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में फोर सेड है, फोर बाई सिक्सटीन, इसको कर दो फोर फोर जा सिक्सटीन, ये हो गया वन बाई फोर। अब देखो एक के लिए कौन होगा, वन बाई टू कहाँ है ये, तो एक के लिए हमारा आंसर ये हो जाएगा सेकंड। टू बाई थ्री कहाँ है, टू बाई थ्री इसको मैच कराना है, ये फोर नंबर हो जाएगा। वन बाई थ्री कहाँ है, फर्स्ट नंबर हो जाएगा। वन बाई फोर कहाँ है, फाइव नंबर हो जाएगा। Three by four third number हो जाएगा। देखो ऐसे मैच करा देना है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना किसी को, सबको समझ में आया। चलिए क्वेश्चन थर्ड देखेंगे। थर्ड क्या है, रिप्लेस ब्लैंक्स है in each of the following by the correct number. अच्छा ये देखो टू बाई सेवन के इक्वल टू में है एट बाई ब्लैंक्स, मतलब यहाँ पर क्या होगा, बहुत आसान है। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री का ए नंबर, ये है two by seven equal to ऊपर है एट, तो नीचे क्या होगा, यही हमको यहाँ पर फिल करना है। देखो इसको बताने के लिए ना पहले ऊपर वाले को पता करें कैसे एट आया, तो जब इसको डिवाइड करोगे ना फोर टाइम्स, मतलब टू का टेबल फोर टाइम्स पढ़ोगे तो एट आएगा। उसी तरह सेवन का भी कितने टाइम्स पढ़ दो, फोर टाइम्स। देखो टू का टेबल फोर टाइम्स पढ़ोगे तभी तो एट आएगा। अब उसी तरह जब ए आप फोर टाइम्स पढ़े और टू का टेबल तो एट आया है, तो सेवन का टेबल फोर टाइम्स पढ़ोगे तो क्या होगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा। ये आंसर, ठीक है। बी नंबर देखो, फाइव बाई एट है, इक्वल टू में है टेन बाई। अब यहाँ पर क्या होगा, देखो फाइव का टेबल टू टाइम्स पढ़ोगे तो टेन होगा, तो एट का टेबल पढ़ो तो टू टाइम्स सिक्सटीन होगा। ठीक है, आसान है ना। अब देखो थ्री बाई फाइव है, इसके इक्वल टू में क्या है, नीचे ट्वेंटी है, तो देखो फाइव का टेबल फोर टाइम्स पढ़ोगे तो ट्वेंटी होगा, उसी तरह थ्री का टेबल फोर टाइम्स पढ़ दो तो ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, D number forty five by sixty, यहाँ देखो फिफ्टी है, यहाँ पर क्या होगा, तो देखो यहाँ पर फोर्टी फाइव कैसे होगा, यदि फिफ्टीन का टेबल यहाँ पर थ्री टाइम्स पढ़ा गया है तो क्या आया है फोर्टी फाइव। अब इसका किसका टेबल पढ़ने पर थ्री टाइम्स में सिक्सटी हो जाएगा, तो ट्वेंटी का। देखो फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी। बस ऊपर वालों को पता करके नीचे वालों को काम कर देना है। अब एटीन बाई ट्वेंटी फोर है, ऊपर क्या है, नीचे फोर है, ऊपर ब्लैंक्स है। अब देखो तो ये ट्वेंटी फोर कैसे होगा, जब फोर का टेबल सिक्स टाइम पढ़े होंगे तो। उसी तरह यहाँ भी फोर टाइम्स पढ़ दीजिए, किसका टेबल कि हमारा सिक्सटी एट सॉरी एटीन आ जाएगा, पता ही नहीं चल रहा है, कैसे करोगे सोचो। फोर का टेबल सिक्स टाइम पढ़ोगे तो क्या होगा ट्वेंटी एट, तो थ्री का टेबल पढ़ोगे सिक्स टाइम तो एटीन नहीं हो जाएगा आंसर। बस एक पता करना है, दूसरा का अपने आप बन जाएगा। ठीक है, question number four three complete. Find the equivalent fraction of three by five having. इसमें से देखो आपको इक्विवेलेंट fraction थ्री बाई फाइव के फॉर्म में करना है। अब कैसे करोगे, आइए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फोर, फोर का ए नंबर सॉल्व करेंगे। इसका डिनोमिनेटर ट्वेंटी है, तो ये देखो पहले three by five, three by five आपको क्या करना है, डी डिनोमिनेटर को ट्वेंटी करना है थ्री बाई फाइव से। तो देखो कैसे करेंगे, थ्री का थ्री, यहाँ पर फाइव है, फाइव में कितना से मल्टीपल कर देंगे तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, तो फोर से, तो ऊपर भी आपको कितना करना पड़ेगा फोर से, ऊपर हो गया ट्वेल्व, नीचे हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी। बस आपका टारगेट यही होना चाहिए कि आपको कैसे भी ट्वेंटी लाना है। ठीक है, ए नंबर कंप्लीट हो गया। बी नंबर देखो, इस थ्री बाई फाइव से बनाना है। ठीक है, आपको न्यूमरेटर लाना है नाइन, क्या लाना है नाइन। तो देखो थ्री में कितना से मल्टीपल करोगे तो न्यूमरेटर नाइन होगा, तो थ्री जो ऊपर करोगे वही नीचे भी करना पड़ेगा, तो थ्री थ्री जा नाइन हो गया ना, और नीचे हमारा फिफ्टीन, ऊपर टारगेट है नाइन तो नाइन आ गया। अब सी नंबर देखेंगे, डिनोमिनेटर थर्टी है तो थ्री बाई फाइव, अब चलो हमारा नीचे थर्टी लाना है, तो थ्री बाई फाइव कितना से कर देंगे, थर्टी आएगा सिक्स से, ऊपर भी सिक्स से करना पड़ेगा, सिक्स थ्री जा एटीन और नीचे थर्टी हो गया। अब डी नंबर देखो क्या टारगेट है, numerators twenty seven, three by five से ना, इस थ्री फाइव थ्री बाई फाइव से ऊपर वाला नोमिनेटर ट्वेंटी सेवन लाना है, तो थ्री बाई फाइव कितना से करें, नाइन से, तो नीचे भी नाइन से, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन आ गया और नीचे फोर्टी फाइव आंसर। समझ में आया, कोई डाउट नहीं है। अब क्वेश्चन फाइव देखो, find the equivalent fraction of thirty six by forty eight with numerator nine denominator four. आइए इसको भी बनाते हैं। पहले ए नंबर देखो, सारे क्वेश्चन जो है ना आसान है, बस थोड़ा ध्यान से आपको बनाना है। क्या दिया है, thirty six by forty eight, आपको क्या कर देना है, न्यूमरेटर नाइन ला देना है। तो इसके लिए पता है क्या करना पड़ेगा, thirty six by forty eight इसको यहाँ पर मल्टीपल नहीं बल्कि डिवाइड करना पड़ेगा। अब कौन सा नंबर से डिवाइड करोगे नाइन आ जाएगा भाई, तो फोर से कर दोगे तो, तो नीचे भी आपको फोर से ही करना पड़ेगा। फोर में थर्टी सिक्स में डिवाइड करोगे तो नाइन आएगा और नीचे करोगे तो ट्वेल्व आएगा। यही तो लाना था, ऊपर में नाइन आ गया। बी नंबर देखो, बी नंबर है डिनोमिनेटर फोर लाना है। Thirty six by forty eight में ऐसे नंबर से डिवाइड करो कि हमारा नीचे फोर आ जाए, तो ट्वेल्व से कर दो, ट्वेल्व फोर जा, तो ऊपर भी फोर से करना पड़ेगा, तो ऊपर थ्री नीचे फोर, आंसर। समझ गए, कोई डाउट नहीं है किसी को? है है तो बताना है। Question six, check whether the given fraction are equivalent. इनको चेक करना है कौन कौन इक्विवेलेंट है, ठीक है, इन दोनों को, और कैसे है। Check whether the given fraction are equivalent, इसको इक्विवेलेंट करना ही है। क्वेश्चन सिक्स का ए नंबर है five by nine comma thirty by fifty four. आपको टारगेट है दोनों को बराबर करना। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ना ये फाइव बाई नाइन इसमें कितना से मल्टीपल करें तो ये फिफ्टी फोर हो जाएगा। तो यदि मैं सिक्स से करता हूँ और ऊपर भी सिक्स से करना पड़ेगा, तो देखो ये थर्टी और नीचे फिफ्टी फोर हो गया, और ऑलरेडी ये पहले से ये है ही, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। देखो दोनों इक्वल आ गया, तो लिखेंगे therefore Therefore five by nine comma thirty by fifty four are equivalent answer. ठीक है, इसका बी देखेंगे, बी नंबर क्या है, three by ten, three by ten, twelve by fifty. ठीक है, आइए थ्री बाई टेन कितना से कर दें, फाइव से, इसमें फाइव से करें ज़्यादा से करें, फाइव से ही कर लेता हूँ, और ऊपर भी फाइव से, ये हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन बाई फिफ्टी। ठीक है, ये हो गया फिफ्टीन बाई फिफ्टी। ठीक है, लेकिन अब हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि इसको भी इक्वल करना है ना, ये ट्वेल्व बाई फिफ्टी। अब दोनों इक्वल कैसे होगा, देखो यहाँ पर फिफ्टीन बाई फिफ्टी आ गया, फिर ट्वेल्व बाई फिफ्टी आ गया, दोनों इक्वल हुआ नहीं हुआ। अब किसी भी नंबर से करोगे नहीं हो पाएगा, तो फिर इसको लिखेंगे therefore three by ten comma twelve by fifty are not equivalent, not equivalent, ये आंसर होगा। ठीक है, बी नंबर कंप्लीट। अब सी देखो, सी क्या है, seven by thirteen five by eleven. इसको करके देखते हैं, इसको कितना से करें, हम्म, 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 इसको करता हूँ कोई तो एक, एक जैसा हो जाए। सेवन बाई थर्टीन को हम मल्टीपल कर देते हैं इलेवन से और ऊपर भी इलेवन से, ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन बाई थर्टीन को इलेवन से करेंगे तो हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी थ्री कोमा ये है फाइव बाई इलेवन। अब इसको करना है, इसमें भी मैं क्या, क्या करता हूँ ना कि इसको थर्टीन से कर देता हूँ और ऊपर भी थर्टीन से, वो हो जाएगा सिक्सटी फाइव और नीचे वन हंड्रेड फोर्टी थ्री। नीचे तो बराबर हुआ लेकिन ऊपर नहीं, यानी लिखेंगे therefore seven by thirteen comma five by eleven are not equivalent answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है, reduce the following fraction to simplest form. इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में आपको कन्वर्ट कर देना है, इसमें कोई ज़्यादा माइंड लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। कैसे करोगे, आइए क्वेश्चन सेवन का ए नंबर forty eight by sixty है। अब देखो तो इसको कितना से करूं, यदि मैं ट्वेल्व से करता हूँ, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ये हो गया फोर बाई फाइव। ठीक है, चलो बी नंबर देखता हूँ। बी क्या है, वन हंड्रेड फिफ्टी बाई सिक्सटी ये है। क्या करता हूँ, इसको मैं सिक्स थर्टी से करता हूँ, थर्टी टू जा सिक्सटी, थर्टी फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टी, यानी ये हो गया फाइव बाई टू। मतलब एक ही टेबल से दोनों कटाना है। ठीक है, तो मैंने थर्टी का टेबल से इसको कटा दिया। सी नंबर देखो, eighty eight by ninety four है, है ना, नाइन्टी एट है। इसको मैं क्या करता हूँ, कौन सा टेबल से कटा दूँ, यदि मैं इसको कटाना चाहूँ, किससे कटेगा मेरा भाई, इसको मैं कटाता हूँ सिक्स के टेबल से। ठीक है, सिक्स के टेबल से कटाएंगे तो दोनों कटेगा, six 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 कटेगा, six one time, six four just fourteen times में, ये एटीन टाइम्स में। ठीक है, सिक्स वन टाइम्स सिक्स सिक्स थ्री एट नहीं कटेगा, सिक्स से नहीं कटेगा, ये ये गड़बड़ हो गया। सी नंबर को अब से बनाते हैं, एट्टी फोर बाई नाइन्टी एट। अभी मत कहना कि सर आप काट देते हो, Maths है कटेगा ही भाई। इसको फोर्टीन का टेबल से कटा सकते हैं, फोर्टीन सेवन जा कितना, फोर्टीन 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 सेवन जा नाइन्टी एट, फोर्टीन सिक्स जा एट्टी फोर, यानी ये हो गया सिक्स बाई सेवन। ठीक है, सिक्स बाई सेवन। कोई डाउट है? चलो डी कम सी कंप्लीट, डी देखेंगे, twelve by fifty, twelve by fifty two. इसको क्या करता हूँ, थ्री से कर दूँ, थ्री से नहीं जाएगा, टू से करता हूँ, टू से सिक्स टाइम्स, टू से ट्वेंटी सिक्स टाइम्स, फिर टू से करूँगा थ्री से, फिर टू से थर्टीन टाइम्स, यानी थ्री बाई थर्टीन हो गया। ठीक है, बस जितना हो सके एक ही टेबल से दोनों कटाना है। सेवन बाई ट्वेंटी एट है तो ये तो बहुत आसान है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ये हो गया वन बाई फोर आंसर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ई भी कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन एट है, रमेश है twenty pencil, Silu had fifty pencil and Jamal had eighty pencil. After four months Ramesh use up ten pencil, Silu use up twenty five pencil and Jamal use up forty pencil. What fraction did each of check if each has use to an equal fraction और हर his pencil. देखो इसका मतलब क्या है, इसको fraction में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले मैं देखूंगा कि टोटल पेंसिल मतलब सबके रमेश के लिए क्या है, ये रमेश का बात हो रही है, ठीक है। रमेश टोटल पेंसिल क्या यूज किया है, देखो तो एक बार ट्वेंटी और चार मंथ बाद देखो कितना किया है, टेन पेंसिल। तो टोटल पेंसिल, टोटल पेंसिल ट्वेंटी और यूज पेंसिल कितना किया है, पेंसिल यूज टेन पेंसिल। इसका क्या करना है, fraction बताना है, तो लिखेंगे fraction equal to ten by twenty, ten to जा ट्वेंटी यानी वन बाई टू हो जाएगा। ये हुआ रमेश के लिए। अब उसी तरह सीलू का निकालेंगे। सीलू टोटल पेंसिल, सीलू का टोटल पेंसिल फिफ्टी है, यूज कितना किया है, यूज ट्वेंटी फाइव किया है, पेंसिल यूज ट्वेंटी फाइव, इसका fraction हो जाएगा twenty five by fifty, two times यानी वन बाई टू। अब जमाल के लिए क्या है, जमाल, जमाल टोटल पेंसिल कितना मिला था, टोटल पेंसिल एटी, यूज पेंसिल ये है फोर्टी, इसका fraction forty by eighty, two times यानी ये भी वन बाई टू हो गया। तो सबका क्या हुआ, वन बाई टू हुआ। लिखेंगे all the use half their pencil, therefore each of the use of equal fraction in the pencil. ठीक है, आप लास्ट में लिख सकते हो कि each one use, each one use up equal fraction of pencil, answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट हमारा कंप्लीट। नाइन देखेंगे, नाइन क्या है, match the equivalent fraction and write two more each. अच्छा, यहाँ पर क्या करना है, आपको मैच कराना है। ठीक है, तो कैसे कराएंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद इसको लिखते जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन का first two hundred fifty by four hundred. इसको पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको वन जीरो से one zero cancel, five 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 जा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, यानी ये हो गया फाइव बाई एट। अब फाइव बाई एट होने के बाद बोला है कि राइट टू मोर, मतलब इसका और अगला लिखो, तो अगला हो जाएगा फाइव टू जा टेन, एट टू जा सिक्सटीन, इसका हो जाएगा फिफ्टीन और इसका हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अगला मैंने लिख दिया, एक तो था, दो और लिखना था, पहला हो गया। अब दूसरा one eighty by two hundred, one eighty by two hundred. अब ये देखो वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, इसको क्या करते हैं ना, टू से डिवाइड करते हैं, टू नाइन जा एटीन, टू टेन जा ट्वेंटी, ये हो गया नाइन बाई टेन। एक मिल गया, इसका अगला लिखो नाइन टू जा एटीन, टेन टू जा ट्वेंटी, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, टेन थ्री जा थर्टी, ये तीन ये दो लिख दिया मैंने। अब चलो इसका थर्ड, six hundred sixty, nine hundred ninety. अब देखो one zero one zero cancel, इसको क्या करता हूँ थ्री से, आ, कितने टाइम जाएगा, थ्री से, थ्री से हो जाएगा, थ्री से नहीं करता हूँ इसको, मैं थर्टी थ्री से करता हूँ थ्री टाइम्स में, नहीं टू टाइम्स में, और इसको थ्री टाइम्स में, थर्टी थ्री से मैंने किया तो ये हो गया टू बाई थ्री, अगला फोर, अगला सिक्स, अगला सिक्स, अगला थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, ये मिल गया, ठीक है। क्वेश्चन फोर देखो, फोर है eighty by three sixty, one eighty by three sixty, ये तो पूरा पूरा, ओहो, ये पूरा पूरा टू टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, यानी वन बाई टू मिल गया। वन को टू से भी करोगे तो क्या होगा, टू होगा, टू को टू से करोगे फोर होगा, वन को थ्री से करोगे थ्री, टू को थ्री से करोगे सिक्स। फाइव नंबर है two twenty by two twenty by five fifty, ये वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, अब ये तो नहीं कटेगा, जब नहीं कटेगा देखो तो क्या करेंगे, हाँ लेकिन इलेवन से कट जाएगा, इलेवन टू या ट्वेंटी टू, इलेवन फाइव या फिफ्टी फाइव, ये हो गया टू बाई फाइव। टू को टू से करेंगे फोर बाई टेन, टू थ्री जा सिक्स, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये मिल गया। अब देखो तो ए नंबर में टू बाई थ्री कहाँ है, देखो तो two by three, two by three तीसरा का ए हो जाएगा, तीसरा का ए हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद टू बाई फाइव कहाँ है, two by five, two by five देखो पांचवा का बी हो जाएगा, मैच कराना है। वन बाई टू कहाँ है, वन बाई टू ये हो जाएगा सी। फाइव बाई एट कहाँ है, ये हो जाएगा डी। नाइन बाई टेन कहाँ है, ये हो जाएगा ई। देखो मैच करा दिया मैंने, ठीक है। ये हमारा आंसर। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, कोई डाउट दिक्कत नहीं होगा। हाँ, आप लिखना चाहते हैं इसका मान भी तो लिख सकते हो। डी का मान क्या है, पाँच बटा आठ, यहाँ पर लिख दो पाँच बटा आठ, ये इक्वल है। ई का मान क्या है, नौ बटा दस, यहाँ नौ बटा दस, ये देखो, और ये इक्वल है। और सी का मान वन बाई टू, सॉरी ए का मान, ए का मान टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री, ये देखो इक्वल है। सी का मान है वन बाई टू, ये देखो वन बाई टू, ये इक्वल है। और बी है टू बाई फाइव, ये देखो टू बाई फाइव इक्वल है, ठीक है। इसी के साथ हमारा कंप्लीट होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, कोई डाउट दिक्कत नहीं होगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। चलो मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.